टूठ व्चली शुरू करते हैं हम लोग तो आज बात करेंगे पेरलक्स मेफ़ड की और ये मेफ़ड कहां से किस कॉंटेक्स में बात कर रहे हैं जब हम किसी की लेंथ को यह हाईट को डिस्टिस को मतलब नापने की कुशिस करते हैं तो हमारे पास दो तरह के method आते हैं, एक तो direct method, और दूसरा indirect method. Direct method में, किसी चीज़ की length अगर नाप नहीं है, जैसे में example दे रहा था भी, यगर pen है, pen का हमें length नापना है, तो एक सीरे से दूसरे सीरे तक नपाई कर दीजे, scale लेके या meter scale से अपने पजाये गई है तो दोनों सीरे हाथ में है तो direct method अपनी height नपनी है तो जमीन से लेकर ख़ड़े कर ना पनी है यह height निकलाएगी दोनों सीरे लेकिन कही बार ऐसी चीज़े होती है जिसमें दोनों सीरे हाथ में नहीं होते जैसे किसी mountain का height उस case में जरूरी नहीं कि mountain पर चड़ गई ना पर तो जैसा मैं बात कर रहा था कि अगर यह mountain की height है तो आप किसी distance से एक angle measure कर लेंगे ऐसे करके angle measure कर सकते है instrument आता है और फिर कुछ distance आगे बढ़े और फिर से एक angle measure कर लिया यह distance को बोल देते हैं d यह height h और यह x और यह आपकर simple trigonometry का सवाल हो गया जो class 9 में लगाया हुआ है class 10 में लगाया हुआ है उसकी उसकी मदद से आप h and x निकाल सकते हैं तो यह indirect क्यों हुआ होगी परवत पर चड़े नहीं फिर भी height निकाल लिया आरीवा समने है अब यहां इसके अलाबा जो हम large distances को नापने की कोशिश करते हैं तो उसमें एक term आता है यह एक important चीज़ आती ही जिसे बोलते है parallax method तो देखे parallax चीज़ होती ही है पहले ही feel करते है जो last time थोड़ा आपने feel कराने की कोशिश की थी आपको कि अगर मैं आपसे बोलूं यह मैं एक dot बना देता हूँ और इस dot के सामने आप अगर यह वीडियो भी देख रहे हैं तो भी आप कर सकते हैं यह dot आपको नजर आ रहा हो और आप लोग भी कर सकते हैं कि अपनी pen की tip को आगे रखिए ऐसे और एक आग बंद कर लीजे एक आग बंद करके ऐसे इसके context में आप pen की tip देखिए फिर जो आग खुली उसको बंद करके दूसरी खोल लीजे तो आप क्या देखेंगे कि इसका tip का position बदल रहा है देखिए हमें भी दिखाई पढ़ रहा है एक बार tip रखते हैं तो कुछ दूसरा position एक आग बंद एक खुली अब second time जो खुली थी उसको बंद जो बंद थी खुली और position change जबकि ये pointed dot का position नहीं बदल रहा ये भी stationary था उस समय फिर भी आखों से दो अलग-अलग position नज़र आ रहे हैं इस इसा क्यों हो रहा है क्योंकि हमारी आखों के बीच में distance है we are seeing this tip of the pen with two different angles एक बार आखों से ऐसा एंगिल जाता है और एक बार आखों से ऐसा एंगिल जाता है इस विज़े से इसकी position बदल जाती है this is parallax और बीच में बनने वाला यह जो एंगिल होता है अगर दो position से आप देख रहे है पोजिशन नमबर ए पोजिशन नमबर बी और यह जो एंगिल बना थीटा इसको बोलते है parallax angle ठीक है इसे बोलेंगे parallax angle बात समझ में आती है तो अब क्या होता है कि जब हम किसी इसको इसका अभी हम लोग किसमें इस्तिमाल करने वाले हैं अभी इस्तिमाल करने वाले large distance को measure करने के लिए large distance कौन जी मान लीजे कोई far away star है star का मतलब टारा है far away अचा far away के बाद एक word आता है very far away वो भी हम बात करेंगे तो far away का अगर हमें distance निकालना कितनी दूर है तो उस तारे पर तो जा नहीं सकते हैं तो direct method apply नहीं हो सकता इंडारेक्ट तरीके से ही निकालना होगा ठीक है तो हम दो different position से उसके बीच का एंगिल निकाल लेते हैं तारे का अजब निकाल लेते हैं अब यह क्योंकि एभी जो distance है वह इस respect में बहुत छोटी है तो लगा देते हैं एंगिल is equal to arc upon radius क्योंकि यह चीज छोटी है इसलिए यह जो है सेम मान सकते हैं यह radius यह arc अब यहाँ पर अगर angle मालूम है आपको और यह arc भी मालूम है position आपने बदली कहां से कहां तक जाएंगे यह भी मालूम तो radius निकला आएगे radius क्या होगी हमारी beach की distance distance from approximate distance बोल सकते हैं काफी तक ठ distance आप कैसे निकाल लेंगे दर्ती से ही निकाल लेंगे very far away star की practically कैसे कर सकते हैं अब समझवाई बात logic की concept था ठीक parallax method का अब logically क्या होता है कि मान लीजे कोई बहुत हमारे पास दूर ता रहा है very far away की बात कर रहा हूं तो जब कोई चीज बहुत दूर होती ही ना very far away तो उस से और हमारे बीच में बनने वाला angle जल्दी बदलता नहीं है जैसे train में सफर कर रहे हूं आप और सूरज निकला हो तो आप जब सूरज देखेंगे और आदे गंटे बाद भी देखेंगे तो आपको लगए तो वहीं है जहां था लगता है ना कियार आदे गंटे उज़र क है सूरज तो यह मैं सर पे टंगा हुआ है क्यों क्योंकि वह बहुत दूर है सूरज और ट्रेन आदे गंटे में काफी दूरी कर चुकी है बीस किलो मेटर तीस किलो मेटर आगे जा चुकी है अरी बाद समझ में तो हमने क्या कि जी बीच में समझ लीज़े सन है और अर्थ अर्थ यहां के चक्कल लगाए कि इस इस अर्थ तो एक हमने बहुत दूर जो वेरी फार अवे स्टार है वेरी फार अवे वहां से आने वाला रे उसको क्या मान लेंगे कि वो एक सर्टन एंगल मना रही है जो एंगल नहीं बदलेगा यहां से भी नहीं बदलेगा और जब इसका यहां कई माल नेते हैं चलो यह की नहीं बदलेगा अब उसके बाद क्या होगा कि जब 6 महीने बीतेंगे तो अर्थ सन का चक्कल लगाती है इसे आपको मालू है 365 दिन में तो 6 महीने बाद यहां पहुँच जाएगी अर्थ ठीक अब यहां पहुच गई तो फिर से हमने क्या किया इस सन को इस वाले स्टार को देखा थोड़ा सेंटर पॉइंट लेता है इससे समझने मसानी हो तो इससे माली जो कुछ एंगिल बनना था तो इससे भी वही एंगिल हमारा बन रहा होगा यानि इन दो घूरे में कोई भी एंगिल में चेंज नहीं होगा क्यों कि वो जो स्टार है वो बहुत दूर है पास में रखने है इसलिए तेड़ी बना नहीं पड़ रही है यहीं बना रहे डॉर्ट ना इसलिए वहना क्यों होगा दोनों में आंगल सेम बहुत दूर है वह बहुत दूर है समझ पारें माद कि अगर कोई star very far away है तो वहाँ से हम पर बनने वाला angle change नहीं होगा तो इसको हमने नहीं बनाया दोनों का लिस्टेट नहीं बना दिया जो एंगल बनना तो पहले वह यह बनना है लेकिन इससे पास में एक far away star है this is far away जिसका distance हमको निकालना है तो अब यहां से आप देखेंगी यह तो यह angle measure कर लेंगे पहले से this is theta 1 very far away से far away के बीच का angle अब very far away से जो 6 महीने बीच का इधर चले आया उसके बाद आप यहां से पहला लाइन किस दीजिए इसके जो चल रही है theta 2 तो यह भी theta 2 और यह theta 1 तो यह भी theta 1 तो यह total angle कितना आगिया theta 1 प्लस theta 2 यह कौन सा एंगिल है पहरा parallax angle parallax angle अब वही concept लगा देना है अब यह जो हुए यह sun था पीच में यह distance कितनी हुई sun और अर्थ की बीच में एक AU होती है इसके बीच में भी एक AU तो टोटल कितनी हो गई 2 AU angle यह थीटा 1 प्लस थीटा 2 is equal to R R कितना है 2 AU upon radius radius मतलब जो R आपको निकालना है this is R यह R क्या हो जाएगी height हो जाएगी R से R से कह लीजे या जिस center को आप मान के चल रहे है क्योंकि काफी बड़ी distances है तो लगभग लगभग बराबर निकल आवेगी R ही बास समझ में तो यह method है parallax method parallax method का feel करने का तरीका आपको दिखाया दिवाल पे board पे dot बना लिजे एक चीज रखिए एक आथ बन देखिए फिर खुली हुई आख बन बन आख खुली दूसरी वाली मतलब और फिर से position बदल जाएगी this is the parallax position में change क्यों कोई कि दो different angles से मुसको weave कर रहे हैं जब भी दो different angles से की जाती है position बदलती हुई दिखाई पड़ती